इस ब्लाउज का खासियत है कि ब्रॉड गला होने के बाद भी इसका शोल्डर जो है नहीं गिरेगा। यह एक designer blouse है और इसको पहनने के बाद बिल्कुल ही ग्लैमर लुक देने वाला है। इसको बनाने का सिंपल फंडा है कि आपको पहले पेपर कटिंग करना है और वह कटिंग कैसे होगी मैं उसको बताऊंगा, और उसके बाद इस कपड़े और इस कपड़े में कटिंग करके और stitching करके और पूरा बताने वाला हूं कि यह ब्लाउज कैसा बनेगा और इसका लुक कैसा आने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यह ब्लाउज बनाने के लिए आपको पहले पेपर कटिंग करना है, या तो आपको फर्मा बना लेना है किसी दूसरे मोटे पेपर पे, या अगर वो भी उपलब्ध नहीं है तो आप अस्तर जो है उसको बढ़ा कर ले लीजिए और उसी में आप फर्मा निकाल लीजिए। फिलहाल मैं इसी अस्तर में आपको फर्मा निकालना बताऊंगा और उसके बाद आपका कटिंग बिल्कुल ईजी हो जाएगा। इसको मैं अपने साइड घुमा लेता हूँ और एक सीधा निशान लगा देता हूँ, ठीक है। इसमें मैं सिर्फ फ्रंट का फर्मा निकालूंगा, बैक का फर्मा निकालने की कोई आवश्यकता नहीं है और बैक की कटिंग भी मैं नहीं बता रहा हूँ, सिर्फ फ्रंट की कटिंग और stitching मैं दोनों कंप्लीट बताऊंगा, ठीक है। इधर से मैंने निशान लगा दिया है और एक इधर से भी हम निशान लगा देंगे, ठीक है। मैं इसे 36 साइज में कट करके बताऊंगा, आप इसी तरीके से किसी भी साइज में कटिंग कर सकते हैं और मैं साथ में बताते चलूँगा कि कौन सी जगह पे आपको बढ़ाना है और कौन सी जगह पे आपको कम करना है, ठीक है। डिस्प्ले पे दिख रहा है वही हमारा मेजरमेंट है और इसी मेजरमेंट के आधार पे हम कटिंग करेंगे। आपका मेजरमेंट आपके हिसाब से हो सकता है, सेम मेजरमेंट आपको नहीं लेना है, आपको जो भी बॉडी में मेजरमेंट आए या ब्लाउज में उसी मेजरमेंट के हिसाब से कटिंग करना है, ठीक है। सिर्फ शोल्डर का बदलाव रहेगा। शोल्डर की बदलाव आपको मैं समझा देता हूँ। शोल्डर हमारा जो है इसमें 13 इंच डाला हुआ है, तो जो भी आपका बॉडी में शोल्डर मेजरमेंट आएगा, समझ लीजिए कि आपका मेजरमेंट 15 इंच आया है, ठीक है। अगर 40 साइज है, 15 इंच आया है, तो उसमें आपको 1 या 1.5 इंच शोल्डर कम कर देना है कटिंग करते टाइम पे, ठीक है। हमारे में 14 इंच आया है तो इसके लिए हम इसमें 13 इंच का शोल्डर कटिंग करेंगे, ठीक है। और वो फैलने के बाद अपने आप 14 इंच पे पहुंच जाएगा। इसी हिसाब से आपको शोल्डर की कटिंग करना है, चाहे साइज़ कोई भी हो, 1 इंच आपको माइनस कर देना है। ये बॉडी मेजरमेंट के हिसाब से मैं बता रहा हूँ। अगर आप ब्लाउज से नाप ले रहे हैं और डीप गला की ब्लाउज है तो उसमें आपको 1 इंच शोल्डर बढ़ा देना है, ठीक है, कटिंग करते टाइम पे। सबसे पहले हम शोल्डर के निशान लगाएंगे। शोल्डर हमारा 13 इंच है तो 13 इंच के आधा होता है 6.5 इंच, तो 6.5 इंच पे हम निशान लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद नेक के निशान लगाएंगे हम। नेक इसमें हम रखेंगे 3.75 इंच और यहाँ पे 1 इंच हम शोल्डर डाउन करेंगे और इसको और इसको हम मिला देंगे ऐसा, ठीक है। आर्म होल हमारा 15 इंच है तो यहाँ से हम फुल ब्रेस्ट है उसकी छठा भाग हम लेते हैं, आप लोग को पता है। तो छठा भाग के हिसाब से 36 का जो छठा भाग होता है 6 इंच होता है। 6 इंच में हम आधा इंच इसमें कम ही रखेंगे, ठीक है, 5.5 इंच रखेंगे क्योंकि हमारा 15 इंच का इसमें आर्म होल है। और इसको और इसको हम सीधा कर देंगे। आपको आपके अकॉर्डिंग आर्म होल कम और ज़्यादा एडजस्ट करना है।
ऐसा। ये हम फर्मा बना रहे हैं, ध्यान रखिएगा। और ये हो गया। उसके बाद यहाँ पे इतना क्रॉस करना है आपको, ठीक है। एक क्रॉस आधा इंच है। उसके बाद यहाँ पे अपर चेस्ट जो है 35 इंच, तो उसका चौथा भाग जो आता है 9.25, तो 9.25 हम पूरा निशान लगाएंगे और डेढ़ इंच मार्जिन देंगे, ठीक है। उसके बाद हम इसको यहाँ से ऐसा राउंड शेप दे देंगे और फिर आपको आर्म होल माप कर देख लेना है। आठ इंच आ रहा है तो आधा इंच इधर दबाव होगा तो साढ़े सात इंच हो जाएगा। उसके बाद हम निशान लगाएंगे यहाँ से दस इंच पे बस्ट पॉइंट के लिए, ठीक है। और इधर से लेना है चार इंच। अगर आपका छोटा साइज है तो पौने चार इंच ले और ज़्यादा छोटा साइज है तो साढ़े तीन इंच ले, लेकिन जो रेगुलर साइज होती है उसमें आपको चार इंच रखना है। जैसे कि चौंतीस, छत्तीस, अड़तीस हो गया, ये सब में चार इंच रखना है इधर से, ठीक है। तो ये हमारा बस्ट पॉइंट निकल गया और इधर से दस इंच रखना है। इधर से भी आपको अगर ज़्यादा छोटा साइज है तो पाव इंच कम कर सकते हैं। उसके बाद ये वाला जो निशान है आपको तेरह इंच पे लगाना है, बेल्ट वाली निशान। इसकी लंबाई जो होती है वो ब्लाउज की लंबाई के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा होती है। जैसे कि कोई महिला जो है उनकी ब्लाउज अगर आप उनको तेरह इंच चाहिए तो आपको ये निशान थोड़ा और कम लगाना है और लंबाई उनकी कम होगी, इसलिए उनकी ब्लाउज की लंबाई कम होगा। तो ये वाली जो बस्ट पॉइंट के निशान है वो भी थोड़ा ऊपर चला जाएगा। ये चीज़ क्लियर हो गया। ये निशान आपको लंबाई के हिसाब से बेल्ट के निशान लगेगा कम या ज़्यादा, ठीक है। रेगुलर में आपको तेरह इंच पे निशान लगाना है, तेरह इंच पे लगाएंगे कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। अब इसको हम सीधा कर लेंगे ऐसा, और एक ये भी निशान हम लगा देते हैं, ठीक है। इतना हो गया। अब यहाँ से हम इसको तीन इंच पे निशान लगाएंगे, क्योंकि इसका लंबाई जो है चौदह इंच रेडी करना है, ठीक है। तो ये तेरह इंच है, ये बारह इंच तैयार होगा, ये तीन इंच है, ये दो इंच तैयार होगा। तो बारह और दो चौदह इंच रेडी हो गया, ओके। अब कमर तीस इंच है तो तीस इंच का चौथा भाग जो होता है साढ़े सात इंच, साढ़े सात इंच पे निशान लगाएंगे और डेढ़ इंच मार्जिन हो जाएगा, ठीक है। और इसको और इसको हमको सीधा करना है।
ऐसा। और ये वाली यहाँ पे जो है थोड़ा सा आपको यहाँ पे ऐसा ले लेना है, ठीक है, ऐसा इस ब्लाउज में, क्योंकि यहाँ पे मैंने फुल ब्रेस्ट का निशान नहीं लगाया है, इसके लिए थोड़ा सा पाव इंच आपको बढ़ा देना है तो ये फिट बैठेगा। अब क्या करना है, ये हमारा बस्ट पॉइंट है, तो बस्ट पॉइंट ये वाला आया तीन इंच, ठीक है, तो आपको इधर भी तीन इंच पे निशान लगाना है ऐसा। यहाँ तीन इंच पे ऑलरेडी लगा हुआ है। अब यहाँ से लेना है यहाँ तक, ये वाला निशान जो है साढ़े तीन इंच पे आपको लगा लेना है। ये साढ़े तीन इंच रेगुलर में सब में चलेगा, थोड़ा बहुत आप आगे पीछे इसको कर सकते हैं। अब यहाँ से अगर आपके पास इस तरीके का पैड है, कप्स है, तो ज़्यादा आसान हो जाएगा इसको गोलाई देने में, फर्मा बनाने में। अगर ये नहीं है तो भी आप यहाँ से नॉर्मल ढंग से निशान लगा सकते हैं। तो हम इसमें नॉर्मल ढंग से ही निशान लगा देते हैं। पहले आपको बता देते हैं कि कटोरी के साथ कैसे निशान लगाना है। इसको ऐसा रखना है, बस्ट पॉइंट के साथ इसको मिलाना है ऐसा, ठीक है। और यहाँ से थोड़ा सा ऊपर से और यहाँ से इसको ऐसा लेते चलना है, ऐसा, ठीक है, ऐसा ऐसा लेना है। लेकिन मैं बगैर उसके लगा के दिखाता हूँ। यहाँ से ऐसा लेंगे हम और ऐसा ए, देखिए ऐसा आपको बनाना है। यही हमारा फर्मा है, ठीक है, फ्रंट का। इसमें अब बाकी आपको कुछ भी नहीं करना है। एक चीज़ और करना है कि यहाँ पे इसको ऐसा रख के और आपको ये वाला निशान लगा लेना है। कौन सा? गले का। देखिए ऐसा। बैग में भी सेम गला है, तो आपको बैग में भी आपको जैसा गला पसंद आए वैसा कटिंग कर लेना है, ठीक है। ये हो गया। अब इसको हम कटिंग कर देते हैं। ध्यान से समझिएगा कैसे कटिंग करते हैं। और इसको कटिंग करना बताते हैं हम आपको। सेम जहाँ से है निशान वहीं से आपको कटिंग कर लेना है। देखिए ये हमारा फड़मा बन गया है, ठीक है। अब इसमें थोड़ा सा कलाकारी है, इसमें कुछ भी नहीं है, तो ये अब कैसे कटिंग होगा वो मैं आपको बताता हूँ जेन्युइन तरीका, ठीक है। अब इसको कटिंग करने के लिए दोनों को, इसको और मेन पल्ले को, दोनों को मैं एक साथ बिछाकर एक ही साथ कटिंग करूंगा, ठीक है। तो जितना हमको चाहिए उसके हिसाब से उसको फोल्ड करना है। फोल्ड कैसे करना है देखिए, ये वाले जितनी चौड़ाई है बस इतना ही फोल्ड करना है आपको, ताकि ये ज्वाइंट जो है एक सरीका निकले ऐसा। तो ऐसा आपको फोल्ड कर लेना है। देखिए इतना पे दोनों को मैं फोल्ड कर लूँगा।
देखिए ये दोनों को मैंने अच्छे तरीके से फोल्ड मार दिया है। अब ऐसा ये देखिए यहाँ पे जो है ना अच्छे से मिलाकर आपको रख लेना है, ठीक है, एकदम अच्छे से। अगर आपके पास स्टेपलर है तो दोनों के साथ में स्टेपलर मार दे ऐसा। इससे क्या होगा कि आपका कपड़ा जो है इधर उधर भागेगा नहीं। अगर स्टेपलर नहीं तो पिन लगा सकते हैं। अब आपको क्या करना है कि इसको कटिंग करने के लिए ये वाला, ये आधा भाग कटिंग किया हुआ है तो डबल भाग कटिंग करने के लिए बंद वाला भाग अपने साइड रख कर और यहाँ पे मिला कर रखना है ऐसा। देखिए ऐसा पूरा अच्छे से मिला लेना है। और मिलाने के बाद आपको यहाँ पे निशान लगाना है इतना मार्जिन के साथ में, ऐसा मार्जिन के साथ में निशान लगा लेना है। एक पैर का मार्जिन आपको रखना है, ज़्यादा मार्जिन रखने की ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है, ऐसा। और इसको हम कटिंग कर लेंगे। देखिए ये वाला भाग कट गया है अच्छे तरीके से, ठीक है। अब जो हम कटिंग करेंगे वो ये वाली भाग को कटिंग करेंगे। यहाँ पे आधा इंच नीचे एक निशान लगाना है, आधा इंच नहीं एक इंच ले लीजिए, एक इंच नीचे, ठीक है, इतने पे सीधा निशान लगा देना है, ठीक है। अब हम इसको थोड़ा सा इधर ऐसा सटा लेते हैं, आधा इंच के इधर पे मार्जिन दे रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ से हम इसको चार इंच माप लेंगे, आधा इंच मार्जिन और ये तीन इंच, चार इंच हो गया, तो इधर हो गया। और यहाँ पे हम दो इंच मापेंगे, ये दो इंच, ये दो इंच कौन सा है, डॉट मारने के लिए। आप इसको कम या ज़्यादा आपके हिसाब से कर सकते हैं, ठीक है। और ये वाला जो निशान होगा हमारा बस्ट पॉइंट होगा, तो यहाँ पे हम निशान एक लगा लेते हैं। यहाँ पे इस साइड पे एक इंच निशान लगाएंगे और इस साइड पे भी एक इंच निशान लगाएंगे, ठीक है। ये दोनों निशान लग गया। अब इसमें भी आधा इंच मार्जिन लेते हुए इतना ऐसा देखिए, और यहाँ पे मिला देंगे, ठीक है, ऐसा मिला देंगे। और फिर यहाँ से लेंगे इसको ऐसा, ये दोनों जो एक्स्ट्रा है ये डॉट में जाएगा, ठीक है। सॉरी मैंने गलत निशान लगा दिया है, एक इंच ये वाला जो है हमारा मेन पॉइंट हुआ, ठीक है, ये चार इंच, तो एक इंच इधर पे, ठीक है, और यहीं से एक इंच इधर पे यहाँ पे आएगा, ठीक है। अब यहाँ से हम इसको राउंड देंगे, हम्म, ऐसा, ठीक है, ऐसा क्लियर है। अब इसको हम कटिंग करेंगे और यहाँ पे जो है आपको इतना ऊपर निशान लगाना है, इतना ऊपर, कितना, इतना ऊपर, देखिए, और ये वाला थोड़ा सा ऊपर। ओके, सब क्लियर है। अब इसको हम कटिंग करेंगे। अब इसको हम ऐसा रखकर ऐसा, और पहले हम ये कट लगा लेंगे डॉट मारने के लिए, ठीक है। और ये वाला ये गला कटिंग हो गया। अब यहाँ पे जो है आपको लगे कि आपका पफ कम बन रहा है तो आपको ये वाला जो है डॉट वो बढ़ा लेना है और इसके हिसाब से ये वाली गोलाई भी है बढ़ जाएगी, ठीक है। इतना क्लियर है। अब इसको हम मशीन पे चल के और सिलाई कैसे करना है वो मैं बताऊंगा। सबसे पहले हम इसमें डॉट लगाएंगे। तो डॉट कहाँ से लगाएंगे, ऊपर से जहाँ पे हमारा 10 इंच आता है बस्ट पॉइंट वहीं तक लगाएंगे। तो निशान पहले लगाया हुआ है, दोनों पल्ले में एक जैसा हो इसके लिए हम इसमें होल गिराएंगे, देखिए इस तरीके से। अब अपोजिट करके सिलाई लगाना है, दोनों में अलग-अलग लगाना है, एक साथ नहीं, कवरिंग वाले बनाएंगे, ठीक है। ऐसा दोनों पहले रख लेना है, समझ में आए ऐसा इस तरीके से, ठीक है। और फिर इसको ऐसा, और फिर इसको ऐसा पकड़ लेना है सीधा, ठीक है, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। ये दोनों हो गया है। अब सेम हम इसको भी इसी तरीके से करेंगे, ठीक है। ऐसा रखेंगे, चाहे ऐसा रख लीजिए, हम्म, और इसमें भी हम ऐसा पकड़ेंगे, फिर इसको हम ऐसा सीधा पकड़ लेंगे। देखिए ये दोनों हो गया। अब क्या करना है, तीसरा काम, इसको रखेंगे हम साइड में। इसको ऐसे आप लगा नहीं पाओगे इसको, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, ऐसा पहले मोड़ना है। तो इसके लिए हम राउंड के जगह पे छोटे छोटा कट लगा देंगे ऐसा, ठीक है। ऐसा कट लगाने के बाद इसको हम पहले मोड़ेंगे, ऐसा मोड़ेंगे, इतना जितना हमने मार्जिन लिया था उतना ही रखकर।
देखिए ऐसा आपको अच्छे से मोड़ लेना है, ठीक है। मोड़ने के बाद आपको क्या करना है, इसको ऐसा सिलाई लगाएंगे। ये इस साइड का है और ये इस साइड का है, तो ऐसा रख के पहले क्या करना है, ये दोनों को जोड़ लेना है ताकि ज़्यादा अच्छे से बने। ऐसा ऐसा जोड़ने के बाद मोड़ना है। ऐसा जोड़ दिया हमने। अब इसको ऐसा रखेंगे और यहाँ से इसको ऐसा सिलाई लगाएंगे, देखिएगा ध्यान से, ठीक है। देखिए आपको इसी तरीके से जोड़ना है, नहीं तो जोड़ने में बनेगा नहीं, ठीक है। देखिए हो गया ऐसा। अब आपको क्या करना है, ये दूसरा वाला भाग लेना है, ये वाला, और इसको भी हम ऐसा जोड़ देंगे, ऐसा रखकर। देखिए जोड़ दिया हमने। अब क्या करना है, इसको हमें उल्टा रखना है, ऐसा। देखिए ऐसा रखकर और गला पलटी करेंगे। इसमें आप चाहे तो कोट डोरी, पैपिंग या पट्टी भी लगा सकते हैं, ऐसा। यहाँ पे कट लगाएंगे एक थोड़ा सा, ठीक है, और ये सारे भाग को थोड़ा थोड़ा हम कट लगा देंगे। ओके, अब इसको हम सीधा इस साइड लेंगे, ऐसा। देखिए फिर अब दूसरा सिलाई लगाएंगे।
देखिए ऐसा बन गया। अब इसमें आप चाहे तो अंदर में पैड लगा सकते हैं कटोरी, और नहीं मर्जी है तो नहीं भी लगा सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा कुछ रह नहीं गया इसमें। अब इसको भी हम ऐसा मोड़ लेंगे कट लगाकर छोटा-छोटा, ठीक है, ऐसा। ये भी बन गया है, इसको हम काट कर हटा देंगे। ये ऊपर से डबल सिलाई दिखेगा लेकिन अच्छा फिनिशिंग बैठ जाएगा और बनाने में आपको इजी हो जाएगा, ठीक है। देखिए अब इतना बनाने के बाद क्या होगा कि आपका जो ये आर्म होल है थोड़ा सा कम ज़्यादा होगा, तो इसको बैक को रखकर और अच्छे से ऐसा मिला लेना है, ठीक है। देखिए इस तरीके से आपको बैग रखकर मिला लेना है ताकि ये परफेक्ट आ जाए आर्म होल। तो एक बेहतरीन फिनिशिंग के साथ ये ब्लाउज बनकर तैयार हो गया और कितना आसान है आप लोगों ने देख लिया है। मैंने इसके अंदर में बड़ा वाला कटोरी रखा है ताकि आप लोगों को थोड़ा अच्छा से दिखाई दे, अच्छे से समझ में आए। ये धागा अगर आप सेम लगाएंगे तो ये सिलाई भी आपको नहीं दिखाई देगा और शोल्डर भी आपका उतरने की चांसेस इसमें 99% नहीं है, ठीक है। तो ये सिलाई और कटिंग आपको कैसा लगा वो आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।